आज हम डिस्कस करेंगे alternation of generation in Bryophyta के बारे में। तो Bryophyta कौन से प्लांट्स होते हैं? ब्रायोफाइट छोटे छोटे नॉन वेस्कुलर प्लांट्स होते हैं, यानी ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर वेस्कुलर टिश्यू यानी जाइलम और फ्लोएम मौजूद नहीं होता। तो Bryophyta बिलोंग करते हैं प्लांट किंगडम से, और ब्रायोफाइट क्या है? डिवीजन है, यानी ये प्लांट किंगडम की डिवीजन Bryophyta है जिसमें के नॉन वेस्कुलर प्लांट्स शामिल होते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो वेल नॉन जो मेंबर्स हैं इस डिवीजन के उसमें शामिल हैं मॉसेस, लिवरवर्ट और हॉर्नवर्ट प्लांट्स। और अगर हम बात करें Alternation of Generation की कि Alternation of Generation कौन सा प्रोसेस होता है, तो Alternation of Generation कहते हैं कि जो इंडिविजुअल्स की Generation होती हैं वो ऑल्टरनेट करती हैं, वो ऑल्टरनेट करती हैं हैप्लॉइड और डिप्लॉइड ऑर्गेनिजम्स के दरमियान, यानी कि हैप्लॉइड Generation से डिप्लॉइड Generation बनती है, या हम ये कह सकते हैं कि हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म से डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म बनता है और डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म से हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म बनता है। तो ऑल्टरनेट का मतलब होता है मुतबादिल। तो अब हम एक और डायग्राम की मदद से देख लेते हैं कि Alternation of Generation in Bryophyta में कौन-कौन से प्रोसेसेस होते हैं और कौन-कौन सी तब्दीलियां आती हैं। तो यहाँ पे हम अपने सामने एक डायग्राम ले आए हैं जिसमें कि क्लियर कट ये लाइन की मदद से दो तरह की Generation शो हो रही हैं, यानी कि ये क्या है, ये स्पोरोफाइट प्लांट बॉडी है, और ये क्या है, ये जो ग्रीन से कलर की है ये क्या है, गैमेटोफाइट प्लांट बॉडी है। तो अगर हम बात करें डोमिनेंट Generation की, तो जो गैमेटोफाइट होती है यानी जो हैप्लॉइड होती है Generation, जो कि हमें यहाँ पे ग्रीन कलर की नज़र आ रही है, तो यही डोमिनेंट Generation होती है। तो गैमेटोफाइट क्या है, डोमिनेंट Generation. तो डोमिनेंट का क्या मतलब होता है, सुपीरियर, यानी जो मेन प्लांट बॉडी है ब्रायोफाइट्स की वो गैमेटोफाइट होती है, और गैमेटोफाइट क्या है, हैप्लॉइड प्लांट्स होते हैं। और अगर हम बात करें स्पोरोफाइट की, तो जो स्पोरोफाइट, अ, Generation होती है या जो स्पोरोफाइट प्लांट बॉडी होती है वो गैमेटोफाइट पे डिपेंड करती है, और गैमेटोफाइट के ऊपर ही यहाँ पे अगर हम देखें तो ये डेवलप कर रही है। तो अब हम अगर बात करें, अ, Alternation of Generation की कि कैसे ये ऑल्टरनेट करते हैं, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि गैमेटोफाइट प्लांट्स हैं, एक मेल प्लांट है और एक फीमेल प्लांट है। तो ब्रायोफाइट्स में जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स होते हैं यानी जो सेक्स ऑर्गन्स बनते हैं वो बनते हैं टिप ऑफ द प्लांट के ऊपर। तो ये जो हम देख रहे हैं ये जो स्ट्रक्चर्स हैं इनके अंदर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स या गैमीट्स बनेंगे।
तो मेल गैमीट्स जो हैं वो क्या कहलाएंगे? वो एंथ्रीडिया कहलाएंगे। एंथ्रीडियल हेड का मतलब है कि ये वाला जो टॉप है इसमें क्या है? एंथ्रीडिया बन गए हैं। और एंथ्रीडिया क्या है? मेल गैमीट्स, जिससे कि स्पर्म्स प्रोड्यूस होंगे। तो मेल गैमीटेंजियम क्या है या मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर क्या है? एंथ्रीडियम। और फीमेल गैमीटेंजियम क्या है, यानी फीमेल कौन सा रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है जिससे कि फीमेल गैमीट्स प्रोड्यूस होंगे, उसका नाम है आर्चीगोनियम। अगर हम यहाँ पे देखें तो ये फीमेल प्लांट है और ये हेड अगर हम यहाँ पे, अ, ज़्यादा डिटेल में देखें तो ये क्या है? आर्चीगोनियल हेड है जिसके अंदर एग सेल बन रहे हैं। तो एग सेल भी हैप्लॉइड है, यानी जो क्रोमोसोम्स हैं या जो हेरिडिटी मटेरियल है उसका एक सेट है एग सेल्स में, और स्पर्म भी हैप्लॉइड है, क्योंकि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ये कौन सी Generation है, हैप्लॉइड Generation है जो कि गैमेटोफाइट कहलाती है। तो जब फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होगा तो एग और स्पर्म का फ्यूजन होगा, क्या बन जाएगा? जाइगोट बन जाएगा। और इस स्टेज को क्या कहते हैं? Diploid stage. तो डिप्लॉइड स्टेज में नंबर क्या हो जाएगा क्रोमोसोम्स का? टू एन, यानी डबल। और ये जो डिप्लॉइड स्टेज होती है ये किसको शो करती है? स्पोरोफाइट Generation को। अब जैसे जैसे जाइगोट के अंदर मजीद डिवीजन्स होंगी, यानी सेल डिवीजन का प्रोसेस होगा, और कौन सी टाइप होगी? माइटोसिस। तो माइटोसिस के प्रोसेस में क्या होगा कि ज्यादा से ज्यादा सेल जनरेट होंगे और उसके बाद क्या होगा कि जाइगोट डेवलप कर जाएगा स्पोरोफाइट Generation के ऊपर। तो ये स्पोरोफाइट Generation कहाँ पे डेवलप कर रही है? गैमेटोफाइट प्लांट बॉडी के ऊपर ही, यानी यहाँ पे ही डेवलप कर रही है। तो जो स्पर्म्स होते हैं जो कि मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स होंगे वो इस एंथ्रीडिया से रिलीज होके फीमेल प्लांट तक जाएंगे, यानी यहाँ तक जाएंगे, आर्चिगोनिया तक जाएंगे। तो इसके अंदर अगर हम ये वाला स्ट्रक्चर देखें तो ये इस तरह का स्ट्रक्चर है जो कि यहाँ पे बड़ा करके ये बताया गया है। तो इसमें ये जो लंबा सा स्ट्रक्चर दिखाया गया है इसको कहते हैं नेक रीजन, और ये जो बेस है, ये जो स्वोलन पार्ट है, ये है वेंटर रीजन जिसके अंदर एक्सेल मौजूद होता है। तो यहाँ पे फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होगा, यानी ये जो स्ट्रक्चर है ये कहाँ पे मौजूद है? ये यहाँ पे मौजूद है। तो यहाँ पे फिर डेवलप होगा स्पोरोफाइट पार्ट, यानी स्पोरोफाइट Generation. तो स्पोरोफाइट में अगर हम ये फिलामेंट की तरह का स्ट्रक्चर देखें तो इसका नाम है सीटा। तो ये वाला जो स्ट्रक्चर होगा ये स्पोर प्रोड्यूसिंग स्ट्रक्चर होगा जो कि प्रोटेक्टेड होगा कैलिप्ट्रा से। तो कैलिप्ट्रा क्या है? कैलिप्ट्रा एक प्रोटेक्टिव स्ट्रक्चर है जो कि प्रोटेक्ट करता है, अ, डेवलपिंग स्पोर्स को। तो जब स्पोर्स मैच्योर हो जाते हैं, सॉरी, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे अंदर मियोसिस का प्रोसेस होगा। तो मियोसिस का प्रोसेस जैसे कि हम सब जानते हैं कि रिडक्शन डिवीजन का प्रोसेस होता है, तो यहाँ पे क्योंकि टू एन नंबर था, टू एन नंबर था, तो मियोसिस के प्रोसेस से ये नंबर क्या हो जाएगा, एन नंबर हो जाएगा। तो स्पोर्स जो प्रोड्यूस होंगे उनका नंबर क्या होगा, एन नंबर होगा। अब जब ये कैलिप्ट्रा, अ, रिमूव होगा और स्पोर्स जब रिलीज होंगे, तो जब ये जर्मिनेट करेंगे स्पोर्स, तो इनसे यंग गेमीटोफाइट Generation बनेगी। और गेमीटोफाइट क्या है? हैप्लॉइड Generation है, एन नंबर, क्योंकि ये डेवलप हुई है एन नंबर ऑफ स्पोर से। तो यंग गेमीटोफाइट जो है वो वक्त गुजरने के साथ साथ माइटोसिस के प्रोसेस की मदद से मैच्योर गेमीटोफाइट प्लांट्स बनाएगा, यानी मैच्योर फीमेल प्लांट, मेल प्लांट्स और मैच्योर फीमेल प्लांट्स बनाएगा। तो इस तरह से हैप्लॉइड ऑर्गेनिजम्स यानी गेमीटोफाइट, अ, जो Generation होती है वो डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म यानी स्पोरोफाइट Generation के साथ अल्टरनेट कर रही है, यानी गेमीटोफाइट से स्पोरोफाइट बॉडी प्रोड्यूस होगी और स्पोरोफाइट से गेमीटोफाइट प्रोड्यूस होगी। तो इस तरह से Bryophyta में Alternation of Generation का प्रोसेस होता है। और यहाँ पे एक और एडिशनल इंफॉर्मेशन का देना ज़रूरी है, वो ये है कि जो स्पर्म्स होते हैं वो फ्लैजिलेटेड होते हैं, यानी उनमें इस तरह का थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसकी मदद से ये जब एंथ्रीडिया से रिलीज होते हैं तो ये इस फ्लैजेला की मदद से पानी में स्विम करते हैं और स्विम करते करते ये फीमेल पार्ट तक पहुंचते हैं, तो फिर उसके बाद फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है। तो इस तरह से ब्रायोफाइट्स में Alternation of Generation का प्रोसेस होता है। तो आज हमने पढ़ा Alternation of Generation in Bryophyta के बारे में।